पच्चीस वर्सों का सासन कोई छोटा सासन नहीं होता है छेत्र की जनता ने उनको अवसर दिया लेकिन ओन्टा बिधान सभा में कहीं भी सिक्षा के लिए उन्होंने कोई पहल नहीं किया पिसानों की हित्की बात नहीं की इस कारण आज की शान यहां का जो है आर्थी जनता पार्टी के बेनर के तले कलेक्टेरियर को भेरने का काम कर नहीं है पहस्ता चार पढ़ा है सरे आम वो लोगों के साथ शराब पीने और पिलाने की बात करता है दीडी तक लोगों के साथ पीता है और यहां की जनता को भैवित करने का काम करता है जब चुनाव आता है तो लोग उससे सहमे भी होते है क्योंकि उसकी अप्रादिक यो छवी है उससे जनता के अंदर एक ऐसा वाकावरन बना हुआ है कि जनता उससे भैभीत है यहां का जो गिधायक है मंत्री है अब आप बताईए कि उद्योग मंत्री रहने के बाद की नक्सर प्रभावी तिलाका है लेकिन नक्सरियों को मुखे धारा से जोड़ने के लिए उन्होंने एक उद्योग की अस्थापना नहीं की अब जब उद्योग नहीं होंगे कल कार खाने नहीं होंगे तो कैसे लोगों को रोजगार मिले तक सली कैसे अपने विजाद धारा को छोड़के दूसरे तरब मुखाती होंगे उद्योग लगने से निस्षित रूपशे उसमें लुकावट आती और वैसे लोग जिनको इन धारा से जुड़े हुए हैं तो समाज का एक अंग बनके अपने बच्चों को आगी ले जाते पढ़न पाथन कराते और जब अपनी शरकार थी तो बहुत वैसे नक्सलियों ने भी समत्पन किया है मुझे कहते हुए आमार हर्स हो रहा है कि आज उसके बच्चे अच्छे स्कूल में पढ़ने हैं और आज केमिर के द्वारा जितनी भी योजनाएं हैं कि सरकार ने शरक बंद करा दिया है चोगदर से पहले तीन प्रदेसों का नाम होता था विकास के एक प्रतिविम्ध के रूप में आप गुजरात की बात करें आप चा्टिसगन की बात करें आप मध्यपरदेश की बात करें इनको विकास के नाम से जाना जाता है गुजरात मॉडल के आधार पर हमारे देश के प्रधान मंत्री जो अधी नरेंद रमोदीजी हैं उन्होंने प्रधान मंत्री पद धार करने के बाद एक यसवस्वी प्रधान मंत्री बनने का जो गौरव की हासिल किया और पहली बार लाल किला से उन्होंने सोचाले निर्मान की बात और सोचाले निर्मान की जब बात उन्होंने किया तो देश की जनता ने काफी सरा है लेकिन तमाम भी पक्षी पार्टियां जो थी उन्होंने इसको मजाग के रूप में लिया लेकिन मैं कह सकता हूँ, मैं जिस प्रदेश से आया हूँ, आज वहाँ जार्खन प्रदेश, सोचाले से ओड़ी अप्रोगा है, आज बताईए छे साल की मासुम बच्ची, जो कलास दो की शात्रा थी, उसका तीन दरीदों ने बेरहमी से उसका बलातकार किया, यहां का विध साल की मासुम बच्ची के साथ ज्याय नहीं होता है, एक अपरादी जो पकड़ा गया है, सुनते हैं कि वह अपरादे नहीं है, लेकिन मुख्य अपरादी जो है, आज भी यहां के विधायक और मंत्री के संदर्चन में प्लयाम धुन रहा है, इसलिए 36 गड़ का दिकास तर सरकार बनेगी, तो लोग भाजपा की और मुखातिप, भाजपा को चाहते हैं कि यहां से जीते और 36 गड़ में भाजपा की सरकार बनेग, अब निश्यत रूप से मेरा ऐसा मानना है, इस बाद सारे कारिकर्ताओं ने कमर कसा है, और जनता की भी यह सोच है कि परिवर्तन हो और निश्यत रूप से कौन का ध्रहन सवा भाजपा की जनता पाटी जीतेगी, क्योंकि यहां अपराद चरन सीमा पर है, यहां क्या नहीं भोटाला हुआ, रेग का भोटाला हुआ, कोईला का भोटाला हुआ, चावल का भोटाला हुआ, दो हजार करोड, धारू का भोटाल पड़ रहा है उनका बेटाप पलायन कर चुका है फाग चुका है क्योंकि जितना घोटाला उनकी सरकार में उनके पुत्र ने किया तो ये एक तरह से यहां का जो भुखी मंत्री है उसको करबसं करबसं माश्टर कहा जाता है उनके दिशा निर्देश में ही ये प्रदेश हैस अब अगर मंत्री वो बने है और मैंने कहा कि एक ऐसा श्यक्र है इसकी चर्चा संदेगा होता है उन्होंने अपरात को बढ़ाया है उन्होंने प्रिश्टाचार को बढ़ाया है विकास के नाम पर कहीं एक सब को 25 साल में उन्होंने क्या किया कहीं एक विकास नहीं हुआ है एक उत्योग की अस्थादना नहीं किया है यही तो रियेक्शन है उनके खिराब का इसी की जनता परिवर्तन चाह रही है एक स्कूल का निर्मान नहीं हुआ एक कॉलेज का निर्मान नहीं हुआ एक हॉस्पीटल का निर्मान नहीं हुआ एक मले की पेजल के लिए उन्होंने जर्नल योजना को बंद कर दिया प्रधान मुंत्री आवास जो क्यान की योजना है उसको बंद कर दिये सरकार ने बंद कर दिया तो कही आम लोगों का विकास नहीं ओंटा विधान समा विकास से कोशो दूए इसलिए यहां की जनता निश्चित मन बनाया है यह अथी परिवर्थन होगा और भार्ती जनता पती का कमणती आप देखे होंगे लगातार जुलावों का अगर ख़ लिश्क आप देखी हो कभी 20 मतों से कभी 26 मतों से कभी 100 मतों से, कभी 200 मतों से, कभी 5000 मतों से, कभी 6000 मतों से, मने की जीत के करीब आके हम भा रहे हैं. कोई भी कंढिडेट जो होता है, जीत की घोशना करता है कि हम जीत रहा है. यहां तिल्कोनात्मक चुनाव जो हुआ, इहां वोट कितना है, हम जहां से आते हैं, वहां चार्स भालंग से उपर भूब review, मैंने कभी नहीं कहा है कि एक लाख भूट से जीते हैं, उनकी इस ति्थिक, 25 साल iki साल में क्या है, क्या हो 50,000 वोट से जीते हैं, कभी क्या है, कि यहीं कहने के लिए आए हैं जब अपनी सरकार भार्ती जन्ता पार्टी की सरकार थी क्या किसी विधायक पर रेष्टाचार का आरूप लगा कि यहीं किसको खोजता है जो गलत काम करता है जो लूटने का काम करता है जो खजाना लूटता है अब दारों की बात कीजिए किसने भोटाला किया तो ये सरकार ने किया इसके भारती जनता पार्टी के साथ जंता है बोधी जी का जो सुलोगन है सबका साथ, सबका विकास, सबका प्रियास यही रंग लाता है आप प्रधान मंतरी आवास की बात कीजिए क्या अगर हिंदु भाई को मिलता है तो दूसरे भाई को नहीं मिलता है क्या है अगर खाध्यान लोगों तक पहुँचाय जाता है तो उसमें कोई वात देखा जाता है क्या है बोधी जी ने बड़े मन से शब को विकास करने का काम किया है इसलिए जन्ता उनके साथ है यही कारण है कि देश में तिसरी बार सरकार बनने जा रही है और प्रचन महमत से मोदी जी बुनह देश का प्रधान मत्री बनेंगे यहां मुधार की जन्ता बारी की सब्सक्राइब सब्सक्राइब गैर भाजपाई प्रदेश में सारे लोग बंगाज सरकार की सारे पर काम करें और सभी लोगों का नेता ममता बनटी ममता बनटी से यह लोग आहिए हैं हमारे जहारखंड की जहां तक बात आपने किया अभी जो सरकार है है मन स्वरेंट की सरकार रोज वो भी इडी का चक्कर लगा रहे हैं उन्होंने माईस अपने नाम से लिया है अपने परिवार के नाम से लिया है और वो सरकार भी परिवारबात को पढ़ाने का काम की वहां भी रोज आदिवासी बालाओं की हत्या हो रही है उसका अभरन हो रहा है उसका पलातकार हो रहा है और वहाँ भी दारू घोटाला हुआ है, इस प्रकार चतिस गड़ में हुआ है, जोर-चोर मोसेरा भाई है, दोनों एक रूपता का प्रतीक है, इसने जारखंड में भी अपनी सरकार जो है, वो कम जाएगी कहना मुस्किल है, आपको पता होगा जब रहोरदास जी की सरकार थी, नक्सल समाब ठोगिया, प्रधान मंत्री कहीं भी जाते थे, वो कहते थे विकास अगर देखना है तो जारखंड जाईए, जहां विकास दिफ्तागी है और विकास पूलतागी है, लेकिन आज वहाँ भी बालू के लिए एक इल्लत हो रहा है, लोगों का प्रधान मंत्री आ पाच हजार रुपिया, दो एकर वाले को दस हजार रुपिया, तीन एकर वाले को बंदरह हजार रुपिया, चार एकर वाले को प्रधी सजार रुपिया और पाच एकर वाले को सलाना पचीस हजार रुपिया दी जाती है, वैसी योजनाओं को बंद कर दिया गया है, जहां के साथ इनका कोई सरोकार नहीं है दुभाव ने वादों के साथ सरकार आई हमारे यहां तो बेरोजगारी भत्ता पांच हजार से साथ हजार देने की बात की गए थी एक भी बेरोजगारों को आज तक भत्ता ने दिया गया है इसलिए मैं कह सकता हूं कि 36 गर्ड और ज्हारख एक रूप से चल रहा है यहां भी सरकार जाएगी और वहां भी सरकार जाएगी